हेलो दोस्तों, हम बात करेंगे मंगलवार को आई भर्ती जो कि हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने निकाली, मतलब निकाली नहीं है, जो योजना बनाई है वो है अग्निपथ योजना। इसमें कितनी आपकी उम्र चाहिए, कितनी पढ़ाई चाहिए और इसमें आपको कितना वेतन मिलेगा, ये सब हम आपको बताएंगे। तो उससे पहले आप हमारा फिटनेस वाला चैनल को सब्सक्राइब कर दिए जिसका नाम है Indian gym workout. तो शुरू करते हैं वीडियो। तो दोस्तों, जो मंगलवार को भर्ती आई है उसमें उम्र रहेगी आपकी साढ़े सत्रह से इक्कीस साल तक। हो सकता है किसी किसी भर्ती में आपकी उम्र तेईस भी हो, लेकिन अभी तो सुनने में यही आ रहा है कि साढ़े सत्रह से इक्कीस तो रहेगी ही। और इसकी जो भर्ती है वो टी और डी के तहत ही होगी, जैसे हमारी भर्ती होती है, रनिंग होगी, डॉक्यूमेंट चेक होंगे और उसके बाद आपका मेडिकल होगा। तो जैसे सिंपल होता है वही होगा। साल में दो बार भर्ती आएगी। भर्ती कितनी आएगी, कम से कम हम ये समझ लिए अस्सी हज़ार से एक लाख तक भर्ती आ सकती है दोस्तों। वो बाकी इसकी जानकारी और पंद्रह दिन के अंदर ही आपको पूरा सब कुछ पता चल जाएगा। डॉक्यूमेंट वॉक्यूमेंट फॉर्म भराने लगेंगे ऑनलाइन, पंद्रह दिन के अंदर भर्ती स्टार्ट हो जाएगी ऑल इंडिया में। और इसमें आप बात करते हैं सैलरी क्या रहेगी, तो आपकी पहले साल तीस हज़ार रुपये महीना सैलरी रहेगी, जिसमें से आपको इक्कीस हज़ार रुपये तो आपको दे दिया जाएगा, नौ हज़ार रुपये वो लोग रख लेंगे जो आपको सेव निधि में रखा जाएगा, और नौ हज़ार रुपये ही आपको सरकार देगी। टोटल अट्ठारह हज़ार रुपये आपका सेव निधि में रखाएगा और इक्कीस हज़ार रुपये महीना आपके हाथ में मिलेगा। दोनों सबको मिला के तीस हज़ार रुपये महीना आपको पड़ रहा है। फिर दूसरा साल, फिर दूसरे साल में आपको मिलेगी तैंतीस हज़ार रुपये महीना, जिसमें से आपको तेईस हज़ार सौ रुपये आपको हाथ में दे दिए जाएंगे और नौ हज़ार नौ सौ रुपये आपके सेव निधि में आपके पेमेंट में से कट जाएगा, यानी कि तैंतीस हज़ार में से, और इतना ही सरकार देगी। तो लगभग ग्यारह, ग्यारह से बारह हज़ार रुपये, ग्यारह से नहीं इक्कीस हज़ार रुपये आपका सेव निधि में रखाएगा दूसरे साल, और तेईस हज़ार सौ रुपये आपको मिलेगा। फिर तीसरे साल आपको मिलेगा छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये, जिसमें से आपको पच्चीस हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपये आपको हाथ में दे दिए जाएंगे और करीबन दस हज़ार नौ सौ पचास रुपये आपके सेव निधि में रखाएंगे और उतना ही सरकार भी देगी। लगभग वो आपका हो जाएगा इक्कीस हज़ार रुपये सेव निधि में रखाएगा। फिर बात करेंगे चौथे साल की, जिसमें आपको चालीस हज़ार रुपये मिलेंगे। हाँ दोस्तों, चालीस हज़ार रुपये, जिसमें से अट्ठाईस हज़ार रुपये आपको हाथ में दे दिए जाएंगे और बीस हज़ार रुपये आपका सेव निधि में रखाएगा और उतना ही आपका सरकार भी देगी। तो पहले साल का जो पैकेज रहेगा वो रहेगा चार लाख छिहत्तर हज़ार रुपये का, और आखिरी चौथे साल का जो आपका रहेगा वो रहेगा छः लाख बानवे हज़ार रुपये। और ये चार साल की भर्ती है और इसमें से पच्चीस परसेंट लोगों को उसके बाद ज़िंदगी भर के लिए भी आर्मी में रखा जा सकता है। अगर उनका अच्छा मतलब कि काम रहा और रिव्यू रहा तो उस हिसाब से उनको रखा जाएगा। पंद्रह दिन के अंदर इसकी पूरी जानकारी आपको दे दी जाएगी रक्षा मंत्रालय के तहत। और क्या बात करें, इसमें बात करें उम्र की तो बताई दी है साढ़े सत्रह से इक्कीस तक रहेगी। एनसीसी वालों को कोई बेनिफिट मिलेगा या नहीं मिलेगा इसके बारे में भी खुल के जानकारी नहीं आई है। अगर आती है तो एनसीसी वालों को कितना बेनिफिट रहेगा यह पता चल जाएगा दोस्तों। लगभग मैंने सारी जानकारी बता दी है, और भी कुछ भी इससे रिलेटेड जानकारी अगर मुझे पता चलती है या पब्लिश होती है रक्षा मंत्रालय के तहत तो मैं आपको बताऊंगा। उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना पड़ेगा ताकि ये पंद्रह दिन में आने वाली भर्ती की सारी जानकारी आपको मिले और आप आर्मी में आर्मी ज्वाइन कर सकें। आर्मी ज्वाइन करना एक सबके लिए एक सपना होता है। जिनकी उम्र 21 से ऊपर निकल चुकी है उनके लिए हो सकता है 23 साल तक भी कोई भर्ती आ जाए। अभी खुल के पूरी बात हमें सामने नहीं आई है, लेकिन 15 दिन के अंदर सब कुछ आ जाएगा और मैं इसके ऊपर, इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाता रहूँगा। आप उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और कुछ अगर इसमें मैं छूट गया है जो मैं नहीं बता पाया हूँ वो मेरे को कमेंट करें तो मैं उसके बारे में सर्च करूँगा गूगल पे, नेट पे और रक्षा मंत्रालय के ऑफिशियल वेबसाइट वगैरह पे, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा। तो इसकी भर्ती का फॉर्म वगैरह पंद्रह दिन के अंदर आ जाएगा दोस्तों। ओके दोस्तों, बाय।